असलाम अलेकुम and welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? I hope सब बिलकुल ठीक होंगे और अपना बहुत जादा ख्याल रख रहे होंगे आज में बनाओंगे गोबी चिकन लेकिन थोड़ से डिफरेंट स्टाइल में जो बहुत यहमी बनता है तो यहां पर सब से पहले मैंने योगर्ट ले लिए उसमें सॉल्ट अड़ किया है और इसके साथ धी काले मिर्च थोड़ी सी डाली है और हल्दी पाउडर जीरा पाउडर गरम मसाला पाउडर यहां पर यह सब मसाले मैंने एक एक टीस्पून लियें और इसमें थोड़ सा लेमन जूस भी स्क्वीज कर दें और यहां पर मैं डाल रही हूं धन्या पाउडर, कुटीवी लाल मिर्च, अब इसके अंदर में अरांड 400 ग्राम्स चिकन, बोलने स्टिकन था मेरे पास वो डाल दूँगी, और इसे अच्छे से मिक्स करके इसको एक हिंते के लिए मैंने मैरेने टोने के लिए फ्रिज में रख दिया था, उससे यह होता है कि अच्छे से सारे मसाले चुके में पैनिट्रेट हो जाते हैं और फिर जब सालन बनता है तो बहुत अच्छा टेस्ट आता है, और यहां पर मैं गोबी ले रही हूं, में पस कोरियंडर आया है तो आपको मैं इसका एक हैक बताती हूं, जो कि मझे खुद अब बता चला है, पहले मेरा कोरियंडर खराब हो जाता होता था, तो अब यह 10 देस तक बिल्कुल फ्रेश रहता है, तो सबसे पहले को अच्छे से वाश कर लें और 3-4 आर्स के लिए उसके ब कोरियंडर बिल्कुल फ्रेश रहेगा, तो पहले तो मुझे नहीं पता था, मेरा कोरियंडर हमेशा खराब हो जाता होता था, लेकिन अब यह कि कोरियंडर 10 देस तो बिल्कुल आराम से चलता है, बैसे भी लॉक्डाउन की वज़ज़ से बार बार ग्रोसरी करनी सकते हैं, और बार ही कब मैं हरा धनिया काट लूँगी, और साथ ही मेरे पास जिंजर कार्लिक है, जो के गार्लिक अराउं वन टेबल स्पून आट करोंगी, और जिंजर हाफ टेबल स्पून, थोड़ा सा इन में गार्निशिंग के लिए भी मैं जिंजर काट रही हूं, तो यहां पर मैं सबसे पहले मैंने पैन ले लिया है, पैन में दो टेबल स्पून ऑईल के डाले हैं और दो टेबल स्पून अँजर में देशिंगी और फ्रते स्पून गेत MASchn पकाऊंगी और साथ ही मैं इसमें हाफ थी स्पून जीरा एट कर दूँगी जीरे से बहुत अच्छा स्फुश्पू आती है सालन की न तो इसको अब मैं थोड़ा सा पकाऊंगी गोल्डन होने तक और जब यह प्यास गोल्डन हो जाएंगे तो इसमें जिंजर गार्लिक आट कर दूँग इस पू और जाएका मुझे बहुत अच्छा लगता है इसे आट करने के बाद इससे भी गोल्डन होने तक अच्छे से पका लेने और जब यह अच्छे से गोल्डन हो जाएगा तो फिर हमने इसमें टॉमाटोस आट करने है झाल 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 आपने पानी में तकरीबन गल जाएं जाता है लग से पानी आट करने के भी ज़रूरत नहीं है इसमें दही भी है तो दही भी अपना पानी छोड़ देता है तो अब मैं इसके अंदर गोभी आट कर दूँगी और गोभी आट करने के बाद इसे दो से तीन मिनट भूनना है अच्छे से और भूनने के बाद इसे बारा से पंद्रा मिनट तक गम दे देना है और पानी इसमें बिल्कुल भी आट नी करना क्योंकि गोभी का अपना बहुत पानी निकलता है तो वो उसने अपने पानी में ही गल जाना है तो बस यहाँ पर इसे दो तीन मिनट भूनूंगी और उसके बाद इसे कवर करके रग्दूं भी बारा से पंद्रा मिनट उसमें यह अच्छे से गल जाएगी और ओयल भी अच्छे से सेपरेट हो जाते है इतनी देर में अबन भी आम तुल का बें देर में को सबस्क्राइब इसो अधनिया डैला है और निंग डाल तो मेरे चानल को जरूर सब्सक्राइब करें, लाइक करें, शेयर करें और आप ऐसी मेरी वीडियो को लाइक करते रहें, आप लोग अप्रिशेट कर रहें मुझे बहुत खुशी होती है, मैं रोज आप लोग के कॉमेंट्स बढ़ती हूँ तो इंशाला ताला अपने नेक्स वीलोग के साथ आप लोग असे जल्दी मिलूंगी जब तक लिए अपना बहुत सारा ख्याल रखिएगा, अलाहफिस, टेक कियर